नमस्कार सभी को। एजुकेशनल हब बाय SWASHREE में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में बताया था कि हम सारे subjects one by one cover करेंगे, तो हम अपना पहला सब्जेक्ट्स आज हिंदी लेते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। हिंदी सीखने या सिखाने से पहले हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, पहले इन्हें जान लेते हैं। पहला है, हिंदी पढ़ाने की शुरुआत कब और कैसे करें। दूसरा है, वर्ण या अक्षरों को किस तरह से, किस तरह के उदाहरणों से समझाया जा सकता है। तीसरा है, हिंदी किन भागों से मिलकर बनी हुई है। आइए जानते हैं। हिंदी पढ़ाने की शुरुआत बच्चों में तीन से चार साल की उम्र में कर सकते हैं। वर्ण की आकृति यानी शेप, ध्वनि यानी साउंड के लिए हम कई प्रकार के निजी उदाहरण दे सकते हैं। चित्र बनाकर सिखा सकते हैं, चित्र दिखाकर सिखा सकते हैं। उदाहरण वही दिए जाए जो बच्चा आसानी से पहचान सके। हिंदी सीखने के लिए ज़रूरी है वर्ण की आकृति व उसकी ध्वनि की सही जानकारी होना। हिंदी के चार मुख्य भाग हैं, वर्ण, वर्णमाला, स्वर तथा व्यंजन। आगे जानते हैं वर्ण किसे कहते हैं। हिंदी भाषा को पढ़ने और लिखने में जिन ध्वनियों और अक्षरों का प्रयोग होता है उन्हें वर्ण कहते हैं। इसे ऐसा भी कहा जा सकता है, हिंदी की सबसे छोटी इकाई वर्ण कहलाती है। आइए अब जानते हैं वर्णमाला के बारे में। वर्णों को एक उचित क्रम में लिखना और पढ़ना वर्णमाला कहलाता है। बोलने या उच्चारण के आधार पर इन्हें दो भागों में बांटा गया है, स्वर तथा व्यंजन। स्वर स्वर ग्यारह तरह के होते हैं, व्यंजन तैंतीस तरह के होते हैं। अब हम आगे के वीडियो में स्वर के बारे में विस्तार से जानेंगे। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।